इस सेशन में हम डिसकस करेंगे number series जो की examiner के favorite topics में से एक है almost सभी competitive exams में number series से questions पुछे जाते हैं especially bank exams में इस topic का vintage 5 marks तक होता है इसलिए number series एक बहुत important topic है और साथ-साथ challenging भी है challenging इसलिए क्योंकि यहाँ पर questions solve करनी के लिए कोई definite method या definite formula नहीं है सर्फ trial and error के basis पर ही हम इन questions को solve करने के कोशिश करेंगे ऐसा इसलिए क्योंकि number series जैसे आप समझ सकते हैं series of numbers है यहाँ पर हमें sequence of numbers दिये जाते हैं और हमें identify करना होता है next number या फिर missing number या दिये गए series में से कोई एक number wrong होगा हमें उस wrong number को identify करना है अब जो भी numbers दिये जाते हैं इनके पीछे एक predefined rule या logic apply किया गया होता है और question को solve करने के लिए यानि missing number को या wrong number को identify करने के लिए हमें उसी predefined rule को या logic को apply करना होगा अब क्या logic use किया गया है ये directly बता पाना मुश्किल है क्योंकि logic जैसे आप जानते है infinite possible logic से हैं कुछ भी use किया जा सकता है इसलिए number series के question solve परना थोड़ा challenging होगा क्योंकि चाहे जो भी question हो missing number पर based question हो या wrong number पर based question हो logic identify करना बहुत ज़रूरी है तो एक important point हम सभी को ये ध्यान में रखना है कि exam में इन questions को solve करते समय हम इन पर ज़्यादा time waste नहीं करेंगे अगर हमें सही logic नहीं आ रहा हो अगर first 15, 20 या मानले first 30 seconds में हम logic identify कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है question solve कर सकेंगे otherwise हम इन questions को skip करके बाकी के जो topics वाले question है जिनमें कोई definite method या formula हम अपलाई कर सकते हैं उन पर ज़्यादा focus करेंगे क्योंकि number series के question solve करने के लिए कितना time लेगेगा ये हम नहीं बता पाएंगे कोई guarantee नहीं है कि हम इन questions को solve कर सके 5 minutes spend करने के बाद भी तो बेटर यह होगा कि हम इन पर focus जादा ना करें focus definitely करना है लेकिन ऐसा नहीं है कि हम इनके पीछे ही पर जाएं जब तक हमे right answer ना आएं examination point of view से 20 से 30 seconds तक हम spend कर सकते हैं per question अगर logic आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है otherwise आप जानते हैं सबसे best method होगा